हेलो दोस्तों ये है Tata Nexon XZ Plus Dual Tone Roof Model Nexon Petrol और Diesel दो इंजिन में आती है Manual और Automatic Transmission के साथ इसमें 31 Variant आते हैं 6 Color का Option मिलता है Nexon को Crest Test में 5 Star Rating मिली है आप देख रहे हैं Nexon XZ Plus का 1.2 Liter Petrol Variant जो की Flame Red Color के साथ है इसमें Features क्या है, Price क्या है ये सारी जनकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी तो सबसे पहले हम इसके Front से Start करते हैं तो यहां से आप देख सकते हैं इसका जो Look है वो Flame Red Color के साथ काफी Attractive लग रहा है तो चलते हैं इसके Front की तरफ तो यहां पर एक Tata का बड़ा सा Logo दिया गया है जो की 3D में और Chrome Finance के साथ मिल जाता है और यहां पर आपको Grail मिल जाती है जो की Half Cover है जो की आपको मिल जाती है Piano Blackness में नीचे की Side आपको मिल जाती है Chrome की Strip और यहां से आप इसकी Head Light section को देख सकते हैं इसमें आपको Projector LED Light मिल जाती है और नीचे आपको मिल जाती है LED DRL और यहां पर आपको Halogen Head Lamp मिल जाती है और इसके Side में आपको Piano Blackness मिल जाती है और इसका जो Look है वो काफी प्यारा लग रहा है और यहां पर आपको Fog Lamp मिल जाती है Halogen के साथ और यह है इसका Front Bumper का नीचे वाला इससा जो की काफी खूबसूरत दिया गया इसकी जो Radiator Grill है वो भी काफी Dual Tone Color में मिल जाती है Matte Black और Silver Finish के साथ अब चलते हैं इसके उपर की साइड में तो यहां से आप इसके कट्स को देख सकते हैं यहां पर आपको दो बाइपर मिल जाते हैं अब बात करें इसके इंजन और पावर की तो इसमें दिया है 1.2 लीटर रिवो ट्रोन टर्वो चार्ज 1199 CC का 12 वाल्ब 3 सिलेंडर DOSC MPFI BS6 इंजन जो देता है 118.3 BHP की पावर 5500 RPM और 170 NM का टॉर्क जनरेट करता है 1750 से 4000 RPM इसमें दिया है 6-speed manual transmission gearbox इसके मैलेज की बात करें तो कंपनीज का मैलेज क्लेम करती है लोकल में 17 KMPL का और हाईवे पर 20 KMPL का मैलेज क्लेम करती है इसके side profile की बात करें तो इसके front में दी गई है disc brake और rear में आपको मिल जाती है drum brake और इसका जो tire size है वो आपको मिलता है 215 वाई 60 R16 का इसमें 16 इंच के allow wheel मिल जाते हैं tueless tire मिल जाते हैं और इसके front में आपको मिल जाते है independent lower bisbone mag version stood with coil spring type के suspension और इसके body panel पर आपको मिल जाती है rubber की strip जो की सांदार लुक देती है और यहाँ पर आपको मिल जाते है silver finish के साथ जो की काफी जादा अच्छा लुक दे रही है और यहाँ पर आपको door handle मिल जाते है body color के साथ और इसका जो B pillar है वो आपको black color का मिलता है और इसके उपर आपको roof rail मिल जाती है जो की silver finish के साथ दी गई है और यहाँ पर आपको एक roof भी मिल जाती है जैसा कि यहाँ से आप देख सकते है और इसके नीचे की side में देखोगे तो यहाँ पर आपको door side cladding देखने को मिल जाती है और नीचे की side में भी आपको 209 mm की ground clearance मिल जाती है जो की एक SUV के साब से काफी ज़्यादा comfortable रहती है इसके rear में भी आपको 16 inches के allow wheel मिल जाते है टाटा की branding के साथ और tula star दिये गए है और semi independent close profile twist beam width coil spring and sock absorber type के suspension मिलते है और इसका जो C pillar है वो आपको black matte finish के साथ मिलता है इसकी जो design है वो corner side की वो भी ज़्यादा काफी ज़्याद attractive यहां भी आपको design देखने को मिल जाती है और यहां पर आपको Tata का logo मिल जाता है जो की 3D में chrome finish के साथ है और यहां पर आपको नीचे की side में back camera मिल जाता है और यहां से आप इसके बाइपर को देख सकते हो और यहां पर आपको silver finish और नीचे की side में आपको black piano finish देखने को म नीचे की साइड में आपको जो है हेलोजन बल्ब की यूनिट देखने को मिल जाती है इसका जो इंडिकेटर है वो आपको बल्ब में देखने को मिल जाता है जैसा कि यहां से आप देख सकते हैं और चिसके नीचे की साइड में चलें तो यहां पर इसके बंपर के दौनों लेंब मिल जाती है, जैसा कि इसके rear वाले mirror के उपर देखने को मिल जाती है, अब दोस्तों मैं आपको इसके boot space को open करके दिखा देता हूँ, तो इसका जो boot space है, दोस्तों वो आपको मिल जाता है, 350 लीटर का, जो कि काफी बड़ा है, आप इसकी seat को hold करके rear वाली को भी उर टेंक की जो कैपिसिटी है वो 44 लीटर की यहां पर दी गई हो यहांसे आप इसके रियर के विउग को देख सकते हूं तो अब बात कर लेते हैं इसकी सेकंड रो के बारे में तो टाटर नैक्सॉन की जो सबसे अच्छी खासियत है वो इसकी बिंडो को लेकर है इसकी जो जाता है और नीचे की साइड में आपको जो है स्पीकर का ऑप्सन दिया है और यहां पर आपको सामन रखने के लिए भी थोड़ा सा स्पेस देखने को मिल जाता है और यहां पर उपर की साइड में आपको जो है मैट ब्लैक निस मिल जाती है और यहां से आप इसकी सीट को देख सकते हूं जो कि इसमें काफी premium quality की seat दे गई है और बीच की side में आपको armrest भी मिल जाता है और यहाँ से आप इसके cabin को देख सकते हो जो की काफी जादा spacious है और पीछे वाले passenger के लिए भी यहाँ पर आपको AC का vent देखने को मिल जाता है जो कि आप इसको rear की side में से भी adjust कर सकते हैं और इसका जो keven है वो काफी बड़ा दिया गया है अब बात कर लेते हैं इसके front वाले door की तो यहां भी आपको dual tone color का option मिल जाता है यहां पर आपको चारो power window का option यहां पर आपको जो है door handle मिल जाता है और यहां पर आपको black piano philis मिल जाती है और नीचे की side में आपको speaker का option हो यहां पर आपको थोड़ा सा space सामार रखने के लिए देखने को मिल जाता है दोस्तों और यहां पर आपको side mirror का control मिल जाता है जैसा कि यहां से आप देख सकते हैं और यहां से आप इसकी seat को देख सकते हैं इसकी seat के ऊपर की side में आपको head rest भी मिल जाते हैं काफी premium quality का इनकी seat में material यूज किया गया है इसकी जो cushioning है वो भी काफी ज़्यादा soft दी गई है यहां पर आपको adjust करने के लिए seat को दो है handle मिल जाता है यहां पर आपको manual भी दिया गया है और यहां पर आपको clutch accelerator और brake का option हो यहां पर आपको bonnet को open करने के लिए भी hook दिया गया है और यहां से आप इसकी dashboard को देख सकते हैं जो की dual tone color में दिया गया है जो की काफी ज़्यादा premium quality का यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है और इसकी steering के उपर आपको टाटा की branding और यहाँ पर आपको control देखने को मिल जाते हैं इसकी steering के उपर जैसा कि यहाँ से आप दोस्तों देख सकते हैं और इसकी steering के उपर आपको leather की covering देखने को मिल जाती है जैसा कि इसकी जो steering का जो cover है वो भी आपको काफी premium quality का देखने को यहां पर आपको मिल जाता है दोस्तो और यहां पर आपको मिल जाते हैं light के और indicator के control जैसकं कि यहां से आप देख सकते हैं और इसके left hand side में आपको मिल जाते हैं और बाइपर के control जैसकं यहां से आप इसके vypher को control कर सकते हैं और इसके पर आपको push start का बटन देखने को मिल जाता है जैसा कि यहां से आप देख सकते हैं और यहां पर आपको जो ए Dartmouth cluster मिल जाता है जो की fully digital टाइप का दिया गया है पहुत सारी indication light देखने को मिल जाती है यहांपर आपको man headlight, indication light, engine malfunction किलोमेटर की reading, किलोमेटर पर आर की speed का reading और यहांपर आपको的时候 PARम की trip और यहांपर आपको warning indication, fuel reading और यहांपर आपको tire के pressure की reading भी देखने को कलोक की reading और जहांपर आपको city mode, highway mode और Sports Mode, सारे Mode की Indication Light यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है, और उपर की साइड में, Corner में आपको RPM की Reading और बहुत सारी Indication Light यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है, जैसा कि दोस्तों यहाँ से आप इसके Meter Console में देख सकते हैं, और यहाँ से आप इसके Dashboard की उपर की तरफ देख सकते हैं, इसमें आपको Harmon का Music System मिल जाता है, डिस्पले के साथ में, जो की काफी Premium Quality का दिया गया, यहाँ पर आपको AC के Bent और बीच में आपको Hazard का Switch देखने को मिल जाता है, और नीची भी आपको थोड़े से Control और यहाँ पर आपको AC के Control देखने को मिल जाते हैं, जो क Black Piano Finish की Combination में दिये गए हैं, जो की काफी जदा Premium Quality के लग रहे हैं, और यहाँ पर आपको 6-speed Manual Gear Transmission का Setup देखने को मिल जाता है, और इसके नीचे की साथ में आपको Chrome की Finish और Black Piano Finish देखने को मिल जाती है, जो की काफी Premium लग रही है, और यहाँ पर आपको Mode के लिए एक Control मिल ज जाता है, अगर आप इसको ऊपर की तरफ Slide करोगे, तो यहाँ पर आप थोड़ा बहुत सामान इसमें रख सकते हैं, और यहाँ पर आपको Headrest भी मिल जाता है, जो की काफी जदा Premium Quality का है, और इसके उपर आपको Black Leather की Finish मिल जाती है, और यहाँ से आपकी seat को भी देख सकते हो अब दोस्तों इसके Glob Box की बात करें, इसका जो Glob Box है, वो काफी जदा सांदर दिया गया है, जो आपको इस Segment की किसी भी गाड़ी में नहीं मिलता है, आप अपनी जरूत के साब से इसके Glob Box को यूज़ कर सकते हो, यहाँ पर आपको Cup Holder भी मिल जाते हैं, और अंदर की और यहाँ पर आपको हैंडल मिल जाते हैं, और यहाँ पर आपको Sunlight Protector देखने को मिल जाते हैं, जिसके उपर की साइड में आपको Side Mirror भी मिल जाता है, और यहाँ पर आपको LED की लाइट और यहाँ पर आपको रूप की रूप की कंट्रोल मिल जाते हैं, इसकी रूप को तो इसमें आपको मिलती है कुछ इस टाइप की चावी जैसा कि यहां से आप देख सकते हैं यही से आप इसको जो है लॉक उनलोक मैन हैडलाइट और इसके बूट इसको लॉक उनलोक कर सकते हैं तो बात करें इसके प्राइस की तो टाटा नेक्सों एक्जेट प्लस बन वो चार्ज रूफ वाले बेरियंट की एक सोरूम कीमत है 10,97,400 रुपे इसकी अनलोड कीमत है 12,23,285 रुपे यह अनलोड कीमत मैंने आपको बताई है टीसी मॉटर्स नोहा पाड़ा चिनार पार्क कॉलकता सोरूम की सोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क करें अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना क्योंकि मैं ऐसे ही नई नई वीडियो आपके लिए लाता रहता हूं थैंक यू दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में